मोशन तो क्लियर हो गया था, है ना। अब बात करते हैं डायरेक्शन की। तो देखो डायरेक्शन के लिए अगर हम समझें डायरेक्शन को तो ये बहुत आ, मतलब ईजिली समझ में आ जाएगा तुम्हें। inertia जहाँ भी लग जाता है, inertia मतलब ही होता है इनएबिलिटी। क्या होता है? इनएबिलिटी। inertia of direction मतलब इनएबिलिटी डायरेक्शन को चेंज करने की। inertia of rest मतलब इनएबिलिटी रेस्ट वाली स्टेट को चेंज करने की। inertia of motion मतलब इनएबिलिटी मोशन वाली स्टेट को चेंज करने की। inertia of motion में एक एग्जांपल और ले लेते हैं, उससे बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। नॉर्मली सभी एग्जांपल्स देते हैं वो वाले, बस से या ट्रेन से जब तुम उतरते हो, वो भी चलती ट्रेन से या चलती बस से,
सर आगे की तरफ सर।
है ना। तो जब भी तुम चलती बस से चलती ट्रेन से उतरते हो तो क्या उतर के सीधे खड़े हो जाते हो? कभी ट्राई भी मत करना ऐसा, है ना। उतर के खड़े हो गए, सेम चीज़ है, बॉडी तुम्हारी मोशन में रहेगी क्योंकि उसके अंदर inertia रहेगा, क्योंकि ट्रेन चल रही थी, तुम भी ट्रेन के साथ चल रहे थे, तुम्हारी बॉडी में inertia रहेगा। बट रोड तो नहीं चल रही थी ना, रोड तो रेस्ट में रहती है, प्लेटफॉर्म तो रेस्ट में रहता है। जैसे ही तुम कूदोगे, क्योंकि प्लेटफॉर्म रेस्ट में है, तुम्हारे पैर किस में आ जाएंगे? रेस्ट में, और पैर तो रुक जाएंगे लेकिन अपर बॉडी आगे की तरफ गिर जाएगी और बहुत लगती है, बहुत ज़्यादा। कभी उल्टा मत कूदना, उल्टे कूदते कुछ कुछ, हाँ कुछ कुछ होशियार होते हैं, उल्टे कूदते हैं, वो अपने आप को अलग ही सुपरमैन समझ रहे होते हैं कि हम उल्टा कूदेंगे बच जाएंगे, वो फिर अलग ही रगड़ते हुए जाते हैं।
सर आगे सर आगे की तरफ
हाँ, तो ये सब नहीं करना है, है ना।
सर उनका तो पीछा
तो ये हो गया आपका inertia of motion. तो जब भी तुम उतरोगे तुम्हें ट्रेन की ही डायरेक्शन में भागना है,
आगे की तरफ।
आगे की तरफ, मतलब ट्रेन के आगे नहीं, <laughs> ट्रेन के आगे, आगे की तरफ, मतलब ट्रेन आगे जा रही है तो आगे की तरफ, इस तरीके से। क्लियर है? inertia of direction के बारे में बात करते हैं, कुछ नहीं है, बहुत ईजी inertia of direction. बारिश के टाइम पे देखा होगा ट्रैक्टर वगैरह निकलते हैं, ट्रक वगैरह निकलते हैं, कभी कभी उनके टायर में कीचड़ फंसा रहता है, है ना।
Yes sir. Yes.
कभी उसके पीछे चलना तो पहली बात तो गंदे हो जाओगे, थोड़ा दूर ही चलना, बट देखोगे उनको तो तुम्हें कीचड़ ऐसे हवा में ऐसे जाता हुआ मिलेगा, नीचे से ऐसे ऊपर निकलता हुआ कीचड़ मिलेगा। या पानी की बूंदें जो होती हैं, कि मतलब पानी की बूंदें हैं रोड पे, गीली गीली रोड है, पानी भरा हुआ है, कभी साइकिल निकालो उसके ऊपर से, क्या होगा, पानी इस तरीके से निकलता है। तो किस तरीके से निकलता है पहले तो ये देख लेते हैं। सपोज ये हमारी साइकिल का टायर है या ट्रैक्टर है, जो भी है। अब यहाँ पे आपका पानी पड़ा हुआ है, तुमने इसमें आगे की तरफ जा रहा है ये, तुमने इस पे से निकाला अपना टायर, क्या होगा, पानी जो कीचड़ जो पीछे उछलेगा वो हमेशा ऐसे ही उछलेगा। कैसे उछलेगा? ऐसे, कभी ऐसे नहीं जाएगा, हमेशा ऐसे जाएगा। और ध्यान से देखो ये लाइन क्या है, ये लाइन है टेंजेंट। क्या है ये? टेंजेंट। क्यों ऐसा, क्यों ऐसा, ऐसा हो क्यों रहा है? तो ध्यान से देखो, कीचड़ यहाँ से, आ, ये कीचड़ यहाँ से फंसा, कीचड़ फंस गया, कीचड़ ने एक रोटेशन लिया, तो कीचड़ के अंदर कौन सा रोटेशन आ गया? Circular rotation. कीचड़ चाहता है कि भैया मुझे सर्कुलर रोटेशन ही करने दो, वो नहीं चाहता अपने आप को चेंज करना। अब ध्यान से देखो, मान लो, इसको रफ कर देता हूँ थोड़ा, मान लो, मान लो ये ए पॉइंट है, ये कौन सा पॉइंट है? ऐसे एक बार चक्कर लगा के कीचड़ यहाँ पे आ गया, अगला पॉइंट कहाँ बनेगा इसका? तो आंसर है सर जस्ट इसके आगे। और हमें मालूम है एक सर्कल में इन्फिनाइट पॉइंट होते हैं और हर पॉइंट अपने आप से अलग होता है।
Yes sir.
तो अगर एक पॉइंट ये है और अगला पॉइंट इसके आगे का ये है, तो इन दोनों पॉइंट को ज्वाइन करना जरा, एक लाइन बनेगी स्ट्रेट। अरे दो पॉइंट से तो बनती है एक लाइन।
Yes sir.
तो इन दोनों को जब तुम जोड़ोगे ध्यान से देखो, ऐसे करके एक लाइन निकली और ये क्या बनाया?
Tangent.
टेंजेंट। इससे भी समझ में नहीं आया तो दिवाली तो बनाई होगी सबने, चरखी आती है उसके ऊपर उछलते हो, तो चरखी किस तरीके से चलती है? तो आंसर है ऐसे, और, और मर गया, ये क्या हो गया, कैसे चलेगी? ऐसे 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 ऐसे। तो ये क्या बन रहे हैं बार बार?
Tangent.
टेंजेंट बन रहे हैं। ऐसी तो चरखी का वो निकलता है, जो भी आपकी चिंगारी वगैरह होती है वो इस तरीके से तो निकलती है। तो ये रहा आपका, क्लियर हुआ? तो सर्कल में जब भी घूमते हैं उसकी डायरेक्शन कौन बताता है? टेंजेंट। कौन बताता है? Tangent. So this is inertia of direction. कीचड़ अपने इनर्शिया ऑफ रोटेशन को कायम रखना चाहता है, बट गलती से वो टायर से ढीला पड़ गया, ढीला पड़ गया तो नीचे गिरे जाएगा। अब क्योंकि वो ऑलरेडी रोटेशनल में था तो वो सीधे नीचे नहीं गिरेगा, ऐसे नहीं जाएगा, वो कहाँ जाएगा?
ऊपर।
ऊपर की तरफ हल्का सा टेंजेंट बनाएगा। और तुम उसके पीछे गाड़ी लेके चल रहे होते हो, पूरी की पूरी शर्ट आपकी गंदी हो गई, है ना? यही तो होता है। क्लियर है? So this is known as inertia of direction. चलो, तो inertia of rest हम लोग पढ़ रहे थे, तो inertia of rest का एक एग्जाम्पल देखते हैं। तो कैरम बोर्ड वगैरह हम लोगों के पास है, तो ट्राई मारते हैं, अगर हो जाता है उससे तो, तो मज़ा आ जाएगा। जिस हिसाब से तुम कैरम बोर्ड लाए हो, जितने बड़े बड़े गड्ढे हैं बेटा, इतने बड़े गड्ढे अपनी देश की रोडों पे भी नहीं है, है ना? तो कितनी बढ़िया बात कह दी मैंने, है ना? जितने बड़े गड्ढे तुम्हारे कैरम बोर्ड में, उतने बड़े गड्ढे अपने रोड पे भी नहीं है, मुझे तो नहीं दिखे। अब तुम ये पता नहीं कौन से ज़माने का तुम कैरम बोर्ड लाए हो, किसे दहेज में मिला था ये कैरम बोर्ड, हैं? और भाई साहब तुमसे कैरम बोर्ड क्या मंगा लिया, तुम ऐसी चीज़ ले, अबे मैं ही लिया था, मेरे घर पे रखा हुआ है, इससे अच्छा, इतने तो गड्ढे नहीं होंगे उसमें कम से कम।
सर दहेज में भी
बहुत पुराना है सर
चलो, रानी है इसमें कि नहीं?
दहेज में
रानी पर अटैक करते हैं अपन। चलो, रानी मतलब पचास होता है ना शायद, ऐसे कुछ होता है। हाँ, तो आज खड़ा करना है इसमें, है ना, खड़े करना है इन सबको। जो एक्टिविटी कर रहे हैं अगर नहीं हो पाई पीयूष तो तुम गए आज, जिस हिसाब से तुम ये लाए हो, उठा दो इसको एक, तो झींगुर निकल रहे हैं भाई साहब इसमें से।
ओ my
अब कहाँ से उठा के लाए हो इसको तुम? ओ
सर ऊपर डला था।
पहले सर खेल के ला।
सांप वाप तो नहीं है इसके अंदर कोई? कि छेद में हाथ डालूं गोटी उठाने के लिए हाथ में सांप आ जाए उसमें। दादाजी तो नहीं खेलते थे कहीं? चलो क्लियर है, कौन चलेगा पहले? तो मैं बड़ा हूँ, मैं चलूँगा पहले। <clears throat> तुम लोगों ने देखा होगा जब भी हम लोग, अ, इस टाइप से, अ, गोटी वगैरह लगाते हैं, जब हम बहुत तेज से मारते हैं, एक गोटी इसके नीचे से निकल जाती है और ये ऊपर के ऊपर सारी रख जाती हैं। That is inertia of rest. कैसे? ये सब की सब अभी किसमें चल रही हैं कि खड़ी हैं?
रेस्ट में।
रेस्ट में, कोई नहीं चल रहा। तो ये सारी की सारी गोटियाँ जो भी हैं ये अपनी रेस्ट वाली स्टेट को बनाए रख रही हैं, बट तुमने किसको मारा? नीचे वाली को। और तेज मारना है, इतना तेज मारना है कि इसको टाइम ही ना मिले कि आपने जो Force दिया है वो ऊपर ट्रांसफर हो जाए। इतना तेज मारना, आपको टाइम ना मिलना, टाइम ना मिल पाए इसको। आपने जैसे ही मारा, इसके नीचे से गोटी निकलेगी और बाकी की सारी की सारी कहाँ आ जाएँगी? नीचे आ जाएँगी और वो अंदर जाएगी। तो ट्राई मारते हैं, वन टू, अबे गिर गई। चलो मारो ब्लैक वाली में, ध्यान से देखो, ब्लैक वाली निकल गई, ब्लैक वाली निकल गई, पहले नहीं निकली थी ब्लैक वाली, ब्लैक वाली निकल गई इसके मारने से। आया समझ में? और बाकी की सारी की सारी क्या हैं? खड़ी हैं। आया समझ में? So this is inertia of rest, this is inertia of rest. इन सारी बिल्डिंग, ठीक है, इन सारी जो भी गोटियाँ थी, इन सारी गोटियों ने क्या करके रखा था? अपना इनर्शिया बना के रखा था, अपना इनर्शिया क्या बना के रखा, रेस्ट वाला इनर्शिया बना के रखा। और क्या हुआ? नीचे वाली तो मोशन में आ गई, बट ऊपर वाली जो दस बारह जो भी रखी हुई हैं वो मोशन में नहीं आ पाई।
नहीं आए।
ठीक है, मैं भी ट्राई मारता हूँ एक। भाई साहब एक्सपेरिमेंट फेल।
आपके अंदर ताकत नहीं है।
बॉर्नवीटा पी के आऊँ? अबे कैरम बोर्ड कौन खेलता है बॉर्नवीटा पी के? चलो बेटे ताकत की बात मत कर देना, प्रो हूँ मैं कैरम बोर्ड में, और मजाक नहीं कर रहा, सच में प्रो हूँ मैं। हो जाएगा गेम? चलो देखते कौन उठा के लाओ। अब देखो इसमें अपन सारे कॉन्सेप्ट समझ सकते हैं यहाँ पे फिजिक्स के आधे से ज़्यादा। अभी हमारा जो स्ट्राइकर है वो ज़्यादा तेज फिसल नहीं रहा है। क्यों नहीं फिसल रहा है? कौन सा Force है जो क्या बोलते हैं काम कर रहा है और मेरे स्ट्राइकर को फिसलने नहीं दे रहा?
फ्रिक्शन।
तो आंसर है फ्रिक्शन। अभी फ्रिक्शन क्या है?
क्योंकि सर रफ सरफेस पे ज्यादा होता है और ये रफ है, ये स्मूथ नहीं।
हाँ ये रफ है, ये गड्ढे हैं इसमें, खाई बनी हुई है इसमें, स्ट्राइकर ढूंढना पड़ जाएगा कहीं, गिर ना जाए खाई में आके, रानी नहीं मर जाए मेरी खाई में गिर के। ये देखो कितना बड़ा गड्ढा है यहाँ पे, बचा लूँ मैं इसको पहले से ही अपने पास। तो क्लियर है? तो फ्रिक्शन क्या है? बहुत ज़्यादा है, क्योंकि सरफेस कैसी है? रफ सरफेस है। और इसके लिए हम क्या करते हैं? पाउडर डाल देते हैं। हमने तो ज़िंदगी भर पॉन्ड्स डाला है, वैसे इसका पाउडर अलग आता है, थोड़ा दानेदार होता है बहुत, है ना, बट पॉन्ड्स पाउडर डालने से भी क्या हो जाता है, काम हो जाता है। हमारे घर में पॉन्ड्स का पाउडर एक ही चीज़ में काम आता था, या वो इस पर डलता था, दो जगह काम आता था, इस पर ज़्यादा डलता था। क्लियर है? तो ये हो गया आपका फ्रिक्शन। अच्छा, पाउडर डालने से ऐसा होता क्या है?
सर ये स्मूथ बन जाता है तो स्मूथ सरफेस पे लेस फ्रिक्शन होता
सर स्मूथ
तो आंसर है स्मूथ सरफेस बन जाती है, और हमें मालूम है स्मूथ सरफेस पे फ्रिक्शन कैसा होता है? लेस फ्रिक्शन होता है। आया समझ में? स्मूथ सरफेस पे कैसा होता है?
ले।
लेस फ्रिक्शन। अभी आगे हम लोग मोमेंटम भी पढ़ेंगे इसी कैरम बोर्ड से, ठीक है। एक बार रानी और ले लूँ मैं, चलो क्लियर हुआ। तो inertia of rest clear हुआ। तो what is inertia of rest? Inertia बताओ, ये घुसेगी कि नहीं? अबे तुम्हें विश्वास ही नहीं है। और अगर घुस गई तो थप्पड़ मारना सही है। तुम, तुम बाहर ही फेंकना, तुम सारी गोटियाँ बाहर फेंकना है ना।
दम से मारना है।
तुम्हारे लिए कैरम बोर्ड गलत मंगा लिया,
सर इससे नहीं खेलता मैं।
तुम्हें ये फुटबॉल वाले ग्राउंड में खिलवाएँगे। चलो बेटा, अब जाएगी कि नहीं? ठीक है, टाइम हो गया। तुम तो भाई, मैं, मैं भी तो मार रहा हूँ, मेरी तो नहीं उड़ रही, तुम्हारी सारी उड़ के बाहर जा रही है
सर वो उड़ ही रही है, आप क्या करें? मार रहे हो सर, मेरे पास में रख दी।
बेटे। हाँ बेटा, बहुत जल्दी आ गए तुम, हैं?
सर बीस बार में एक बार तो तुक्का लग ही जाता है।
या रानी अपनी हो गई बताओ,
रानी ये रही सर आप।
तो अभी कर लेते हैं, क्या दिक्कत है? टाइम लगता है क्या रानी को?
बीस बार में सर एक बार तुक्का लग ही जाता है।
देखो क्या उठा रहा, अबे ये उठाओ। हम्म
पागल है रानी से।
बेटे ठीक है, मजाक समझ रहे हो तुम, ठीक है, हो गया। <laughs> अबे तुम क्या कर रहे हो?
सर उड़ रहा है वो।
ये ये गोटी में टच नहीं हुआ, गोटी में टच होती है गोटी यहाँ भी, फिर भी यहाँ आ जाती दोबारा से।
रोटी में
ओ गलती से गई है ना ये, कोई दिक्कत? ओ ठीक है, तो कोई दिक्कत? So this is inertia of rest. मेरे स्कूल में एक बार हुआ था कैरम बोर्ड, मैं जीता था, नहीं सच में जीता था। तब मैं था किस क्लास में? सेवन्थ एट्थ क्लास में था, फर्स्ट क्लास के बच्चे से जीता था। हाँ सच में फर्स्ट क्लास के बच्चे से, ठीक है। तो वो तो था इंटर, वो था क्या बोलते हैं, इंटर क्लासेस बोलते हैं, इंटर हाउसेस बोलते हैं, I don't know क्या, इंटर हाउसेस, इंटर हाउसेस। तो उसमें ऐसी ग्रुप्स वगैरह बने थे। तो फर्स्ट तो नहीं था, हालाँकि थर्ड क्लास का बच्चा था, तो थर्ड क्लास के बच्चे से जीत गया था मैं। दूसरा मैच हुआ किससे था, कुछ नाइन्थ क्लास के कुछ बच्चे से था, एक तरफा हारा मैं। उसने मेरी चांस ही नहीं आने दी। पहला उसने मारा, पहली आ गई उसकी, उसका धीरे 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 करके सारी घुसा। मैं सिर्फ दो चांस खेल पाया था, सिर्फ दो चांस। उसने दो चांस में पूरा गेम ख़त्म कर दिया, पूरा गेम।
चलो क्लियर हुआ, inertia of rest, inertia of motion, inertia of direction. चलो अब देखो, अ, डायरेक्शन में डाउट किसी को? डायरेक्शन में डायरेक्शन क्लियर है, ठीक है। तो डायरेक्शन मतलब जब भी कोई चीज, अ, अच्छा जब तुम गाड़ी चलाते हो क्या अपने आप तुम्हारी गाड़ी मुड़ रही होती है? आंसर है नहीं मुड़ रही होती है, तुम्हें मुड़ाना पड़ता है। inertia of direction का एक और बढ़िया सा एग्जाम्पल, ये रोड है, ये क्या है, और इस रोड पे ये अपनी गाड़ी खड़ी है, ठीक है। और ये रोड ऐसे जाती है, ऐसे जाती है और एकदम से ऐसे मुड़ती है। एकदम से कैसे मुड़ती है? ऐसे। तो तुम लोग जा रहे हो रोड पे और एकदम से जो ड्राइवर है वो एकदम सडन चेंज ले लेगा, तो जल्दी से बताओ तुम्हारा क्या होगा, तुम्हारे अंदर क्या चेंज आएगा? ड्राइवर जो है, तुम गाड़ी में बैठे हो, ये रोड है, ड्राइवर ऐसे गाड़ी चला के ले आ रहा है और जैसे उसने रोड दिया सडन एकदम स्पीड में चेंज ले ली उसने, तो तुम, तुम्हारे अंदर क्या चेंज आएगा?
सर साइड की तरफ।
तुम गाड़ी के अंदर बैठे हो अगर, हाँ,
सर हमारी ये वैसे, सर जैसे ऐसे बैठी तो ऐसे हो जाए।
तो आंसर है तुम लोग बाहर की तरफ गिरोगे। तो ध्यान से देखो, तुम लोग अभी कहाँ बैठे हो? अंदर बैठे हो, तो तुम्हारे अंदर इनर्शिया किस डायरेक्शन में है? इस वाले डायरेक्शन में। तुम यहाँ जाना चाह रहे हो, बट उसी समय जो बाइक या कार जो भी है, कार ले लेते हैं, कार में ड्राइवर ने क्या किया, एकदम से सडन चेंज लिया। तो अगर मान लो ये तुम्हारी कार है, ये तुम्हारी क्या है, कार, ये मैंने टॉप व्यू ले लिया कार का, ये तुम्हारी कार है। तो अब मुझे बताओ तुम लोग यहाँ गिरोगे, यहाँ गिरोगे, आगे जाओगे या पीछे जाओगे? ए, बी, सी और डी, किस किस किसकी तरफ गिरोगे तुम लोग? अगर वो सडन एकदम से चेंज लेगा तो किसकी तरफ गिरोगे? गधे हो तुम लोग, सी की तरफ जाओगे। हमेशा गाड़ी जब मुड़ती है सडन चेंज लेते हैं, हम गाड़ी में बाहर की साइड गिरते हैं, अंदर की साइड नहीं गिरते हैं, ये चीज़ याद रखना, क्लियर है? तो गाड़ी की बाहर वाली साइड कौन सी है? ये वाली, और तुम इस वाली डायरेक्शन में थे तो तुम अपनी ये वाली डायरेक्शन मेंटेन करके रखोगे। वो तो गाड़ी हो गई है ना, तुम तो अभी भी किसमें हो, आगे वाले मोशन में, तो ऐसे जा रहे हो तुम लोग, गाड़ी एकदम से ऐसे हो जाए तो ये बाहर वाला पोर्शन तुम्हारा यही तो हुआ, तो ऐसे ही तो गिरोगे तुम लोग। So this is again inertia of direction. तो यहाँ पे तुम्हारी जो बॉडी है, जब तुम कार में बैठे हो तो तुम्हारी बॉडी अपने इनर्शिया को चेंज नहीं करना चाह रही है, अपने इनर्शिया को चेंज नहीं करना चाह रही है। कोई दिक्कत? So this is inertia of direction, this is inertia of direction. चलो अगला टॉपिक बताओ क्या है। अब, अब शायद लॉज स्टार्ट हो गए ना, अब क्या स्टार्ट हो गए हैं? लॉज।